Hello all and welcome to Recognition IAS. Essay writing की स्ट्रैटेजी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। देखिए, एसे राइटिंग जो होता है वो GS से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। यहाँ पर एसे राइटिंग की जो टेक्निक होती है और जो कंटेंट होता है या फिर स्ट्रक्चर होती है, ये सब चीज़ें जो GS से डिफरेंट है उसके बारे में हम लोग देखेंगे कि आखिर में एसे का राइटिंग कैसे करना है, क्योंकि कई लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही थी एंड, uh, कई सारी क्वेरीज भी आ रही थी एसे राइटिंग के लिए। देखते हैं आखिर में एसे राइटिंग में क्या करना होता है, कैसे लिखना चाहिए और इसके क्या-क्या सोर्सेज हो सकते हैं। प्लस एक सोर्स होती है जो फॉर्मल सोर्स होती है और दूसरी होती है जिसे हम जुगाड़ सोर्स बोलते हैं। तो हम लोग देखेंगे कि आखिर में हमारा जुगाड़ सोर्स क्या है, फॉर्मल सोर्स क्या है और हमारा अल्टीमेट एम है कि मैक्सिमाइज अपने मार्क्स को कैसे करना है, कैसे हम अपने मार्क्स को 150 या उससे ऊपर कैसे ले आ सकते हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं अपने डिस्कशन को। सबसे पहले देखिए, किसी भी, चाहे आपको आंसर राइटिंग करना हो GS की या फिर आपको अपने एसे की राइटिंग करना हो, स्ट्रक्चर दोनों का सेम होता है। स्ट्रक्चर कहने का मतलब कि आपको इंट्रोडक्शन लिखना ही लिखना होता है, इसके बाद आपको बॉडी लिखनी ही लिखनी होती है और साथ में आपको कंक्लूजन लिखना ही लिखना होता है। एसे और GS के साथ में एक बेसिक और एक you can say कि इजी डिफरेंस ये है कि एसे में आपको बहुत ही सफिशिएंट टाइम मिलता है, क्योंकि केवल और केवल आपको दो एसे लिखने होते हैं आउट ऑफ एट एसे जितने भी दिए जाते हैं, दो ही एसे लिखने होते हैं और काफ़ी टाइम होता है आपके पास। तो आप यहाँ पर अपना टाइम कंटेंट जुटाने में लगा सकते हैं, you have sufficient time. GS में क्या होता है कि आपके पास समय नहीं होता है, आपके पीछे कुत्ता भाग रहा होता है और आपको फटाफट उसी स्पीड में लिखना होता है। तो 20 क्वेश्चन 3 घंटे के अंदर में लिखना is really a very challenging task. और इसी को कंटेंट, यहाँ पर कंटेंट डेवलपमेंट करने के लिए आपके पास कोई टाइम वाइम नहीं मिलता है। तो यहाँ पर फटाफट आप केवल और केवल आंसर राइटिंग कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर यह है कि अगर आप प्रैक्टिस किए हैं then it is okay, अगर प्रैक्टिस नहीं भी किए तो ज़्यादा मार्क्स का डिफरेंस नहीं आता है। जो कुछ भी डिफरेंस हो सकता है वो 10 से 20 नंबर का ही डिफरेंस होगा। Although this 10 to 20 number is too big number, but still it, it can be managed. लेकिन जो यहाँ पे एसए में मार्क्स होते हैं इसको मैनेज नहीं किया जा सकता है, because यहाँ पर ये 30 टू 40 मार्क्स का डिफरेंस लेकर के आता है जो कि अनमैनेजेबल होता है। So it is very important कि आखिर में एसए में क्या करना है। तो एक तो बेसिक डिफरेंस यहाँ पर जो होती है वो तो मैंने आपको बता ही दी। अब देखिए यहाँ पर भी स्ट्रक्चर में यही इंट्रोडक्शन, यही बॉडी, यही कंक्लूजन होता है, लेकिन एसए की जो इंट्रोडक्शन होती है वो डिफरेंट होती है, एसए की जो बॉडी होती है वो डिफरेंट होती है और एसए की जो कंक्लूजन होती है वो भी डिफरेंट होती है। तो इन तीनों के बारे में वन बाय वन करके हम लोग जरा डिस्कस कर लेते हैं कि क्या कुछ चीज़ें हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि जो हमारी एसए है इसमें इंट्रोडक्शन में क्या होती है। देखिए इंट्रोडक्शन को करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके अलग-अलग एस्पिरेंट्स के द्वारा लिखे जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ सही कोई भी चीज़ गलत है, सब के सब सही होते हैं। The only thing is how attractive your introduction is. तो अट्रैक्टिव लिखने के लिए आप अलग-अलग तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे इसमें डिफरेंट डिफरेंट वेज होते हैं। एक तरीका होता है जहां पर आप कोई स्टोरी फॉर्म करते हैं, स्टोरी। अब देखिए कुछ लोग तो स्टोरी एक खुद की भी बना लेते हैं, मनगढ़ंत स्टोरी बना लेते हैं, एक लड़का था एक लड़की थी, और फिर अल्टीमेटली जो भी एसे की जो सब्जेक्ट होती है उसी के अकॉर्डिंग उस स्टोरी को घुमा देते हैं। कभी मत करिएगा ये काम, because this can harm you. हो सकता है आपकी स्टोरी पसंद ना आए, लेकिन यहाँ पर क्या चीज़ें की जा सकती हैं, ट्रू स्टोरीज। ट्रू स्टोरी जैसे कि मान लेते हैं कोई बुद्धा की स्टोरी आपको याद है, आप उसको लिख दीजिए, या फिर महात्मा गांधी की कोई स्टोरी याद है आप लिख दीजिए, रविन्द्रनाथ टैगोर की कोई स्टोरी याद है आप लिख दीजिए। तो जितने भी इस तरीके की पर्सनालिटीज़ हैं, इन पर्सनालिटी की स्टोरी कई बार आप लोगों ने पढ़ी भी होंगी या यूट्यूब पे सुनी होंगी या कहीं ना कहीं आप लोगों को ये एग्जाम्पल के फॉर्मेट में दिया गया होगा। तो अगर कोई टॉपिक इससे रिलेवेंट स्टार्ट हो रहा है और अगर आपको लगता है कि इनकी जो ट्रू स्टोरी है वो कहीं ना कहीं टॉपिक के इर्द गिर्द घूम रही है, थोड़ी सी एनर्जेटिक टाइप की अगर स्टोरी आ रही है, बिल्कुल आप लिखिए this is very attractive type of writing essay introduction. एक तो ये टाइप होता है। दूसरा टाइप होता है जहां पर आप अपने आंसर जो इंट्रोडक्शन है उसको कोटेशन के साथ में स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप जो कोटेशन के साथ स्टार्ट करते हैं उसमें भी if and buts यानी कि प्रोज एंड कॉन्स दोनों हैं। सबसे पहले कोटेशन जो आपने लिखा है वर्ड टू वर्ड एकदम करेक्ट होना चाहिए, तो वर्ड टू वर्ड आपको चीज़ें याद रहें, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे कुछ कुछ कोट्स ऐसे होते हैं जो कहीं पर भी आप फिट कर सकते हैं, जैसे डॉक्टर APJ Abdul Kalam की कोई कोट है उसको आप कहीं पर भी फिट कर सकते हैं, चाहे वो न्यू इंडिया हो, चाहे रिसर्च हो, चाहे एजुकेशन हो, चाहे आ, किसी भी प्रकार से अगर एजुकेशनल डेवलपमेंट के बारे में आ रहा है तो उसको आप फिट कर सकते हैं। तो ऐसे जो कोट्स होते हैं उसको आप रट्टा मार लीजिए। मैं आपको कुछ कुछ सब्जेक्ट्स दूंगा, उसके बेसिस पे आप कोटेशन को याद कर लीजिए। कुछ नहीं करना है, बस सब्जेक्ट को आपको डालना है, आगे लिख दीजिए कोट, और उसके बाद से कई सारे कोटेशंस आपको गूगल करने पे मिल जाएंगे। एक जगह पर लीजिए एटलीस्ट ट्वेंटी कोटेशन आप याद करके जाइए, और ये कोटेशन जो आप चूज़ करिए ये कोशिश करिए एनर्जेटिक कोटेशंस हों, मतलब वहाँ से एनर्जीज निकल रही हो पढ़ करके। अब जैसे क्या है, जैसे एजुकेशन का एक टॉपिक ले लीजिए, this is education. Science का एक टॉपिक ले लीजिए, साइंस मतलब रिसर्च का टॉपिक, this is research. इसके अलावा वुमेन का टॉपिक ले लीजिए, इसके अलावा पॉवर्टी का टॉपिक ले लीजिए, इसके अलावा डेमोक्रेसी का टॉपिक ले लीजिए, इसके अलावा कास्ट बैरियर का एक टॉपिक ले लीजिए, डाइवर्सिटी का टॉपिक ले लीजिए, ठीक है। तो एक आइडिया आपको लग रहा है बेसिकली हम लोग कहाँ जा रहे हैं। एग्रीकल्चर का टॉपिक ले लीजिए, जैसे एग्रीकल्चर का टॉपिक आए, एम एस स्वामीनाथन की कोटेशन आपको हमेशा याद रहनी चाहिए। तो ये इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को आपको फोकस करना है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, ठीक है। अगर इकोनॉमिक सर्वे आपने पढ़ा है तो इकोनॉमिक सर्वे में जो कोटेशन यूज़ की गई है उसको एज it is याद कर लीजिए। तो एटलीस्ट ट्वेंटी कोटेशन आपको इस तरीके से याद कर लेना है, और अगर आपका सब्जेक्ट फिट बैठ जाता है तो यूज़ कर लीजिए इंट्रोडक्शन को।
तीसरा जो तरीका होता है इंट्रोडक्शन यूज़ करने का वो होता है क्वेश्चन बेसिस पे, कि आपने एक क्वेश्चन मार्क करके तब आपने अपने कंटेंट को स्टार्ट किया है। जैसे एग्रीकल्चर ही है या फिर एजुकेशन ही है, तो एक साइड में आप एजुकेशन के पॉजिटिव और दूसरे साइड एजुकेशन के निगेटिव, उसको आप दोनों को एक दूसरे के साथ में एक स्केल पर मेज़र करते हुए दिखाइए कि what should be our next step. तो ये एक क्वेश्चन मार्क के बेसिस पे भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। हालांकि देखिए इसका स्कोप बहुत कम होता है, स्कोप कभी बहुत कम होता है, इसलिए इसको जनरली यूज़ नहीं करना चाहिए। जब तक इस पे आप एकदम प्रो ना हो चुके हो तब तक इसे यूज़ मत करिएगा। फोर्थ जो चीज़ होती है, फोर्थ तरीका होता है कि किसी एक एग्जाम्पल के तौर पे आप स्टार्ट कर रहे हैं। एग्जाम्पल, जैसे एग्जाम्पल का बेसिस हो गया एक तरीके से कि आपने डिजिटल इंडिया ले लिया कि डिजिटल इंडिया इंडिया में बहुत अच्छे से स्टार्ट हुआ है और बहुत ही आयरनी वाइज स्टार्ट हुआ है, या फिर सर्विस ओरिएंटेड इकोनॉमी इंडिया ने काफ़ी अच्छा आगे प्रोग्रेस किया है, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस किया है। तो इस तरीके से अगर कोई आपको आयरनी कुछ एग्जाम्पल इस तरीके से मिलती है जो बहुत वेटेज रख रही है और आपके टॉपिक के साथ मैच कर जा रही है, गो विद that, ठीक है। जैसे एम्प्लॉयमेंट वगैरह का केस हो जाए तो अगर, अगर आपको I L O की वेबसाइट्स पे कोई डेटा, कोई फैक्ट अगर पता है तो गो विद that, ठीक है। इसके अलावा जो पांचवी टेक्निक होती है वो होती है फैक्ट बेस्ड। फैक्ट बेस्ड किसी भी आप फैक्ट के साथ में स्टार्ट कर सकते हैं। हालांकि जो लास्ट के थ्री एग्जांपल्स आपको बताए गए हैं, quotation, example, sorry this question, example और फैक्ट बेस्ड, थोड़े से you can say कि इसमें आपको बहुत ही प्रो होना पड़ेगा, क्योंकि देखिए प्रो, अ, जो फैक्ट बेस्ड होते हैं वो जनरली अट्रैक्टिव नहीं बन पाएंगे, वो आपको अट्रैक्टिव बनाना पड़ेगा। सिमिलरली क्वेश्चन कैसे फॉर्म करना है वो आपको करना पड़ेगा। सिमिलरली एग्जाम्पल वाली चीज़ आपको वो एग्जाम्पल स्ट्राइक करने चाहिए। This example can be from the newspaper, किसी भी न्यूज़पेपर से हो सकते हैं। न्यूज़पेपर में भी द हिंदू या फिर टाइम्स ऑफ इंडिया और E P W, in इस specially this Times of India and E P W, ये दो ऐसे न्यूज़पेपर हैं जो इग्नोर किए जाते हैं, but I guess this is the most important paper for the case studies. जितने आपको स्टोरीज, जितने आपको आर्टिकल्स इन दोनों पेपर में मिलेंगे वो शायद किसी और पेपर में द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस में नहीं मिलेंगे। तो हमेशा इन दोनों पेपर को भी एक निगाह जरूर मार लेना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ये तो हुआ कि क्या-क्या इसमें इंट्रोडक्शन में लिखना है। अब इसके सोर्सेज क्या-क्या हो सकते हैं। देखिए सोर्सेज के लिए we have newspapers. Newspaper से हम लोग क्या-क्या ले सकते हैं, हम लोग न्यूज़पेपर से क्वेश्चन बेसिस यूज़ कर सकते हैं, एग्जाम्पल क्योंकि केस स्टडीज़ यहाँ से मिल जाएंगी और फैक्ट्स वगैरह मिल जाएंगे। जैसे मान लेते हैं एक छोटी सी एग्जांपल अगेन फिर मैं देना चाहूँगा। सपोज स्टार्ट करता है क्वेश्चन या सब टॉपिक आपका करप्शन से रिलेटेड है, तो आप ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट आती है उसके थ्रू आप स्टार्ट करिए।
या फिर अगर ह्यूमन डेवलपमेंट है या फिर वुमेन है या फिर पॉवर्टी है तो आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स या मल्टी डिमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स इससे स्टार्ट करिए। ये सब जो चीज़ें होती हैं वो कहीं ना कहीं आपको एक्स्ट्रा एज देती हैं and this is the kind of fact that I am talking about. तो ये वो चीज़ है जहाँ से आप करिएगा। क्लियर? सो ये है न्यूज़पेपर की कहानी, पहली चीज़। दूसरी चीज़, आप मैगजीन्स जैसे कि योजना, कुरुक्षेत्र, इनका यूज़ कर सकते हैं। In fact this is the best source for writing introduction. ये वो बहुत इंपॉर्टेंट और बेस्ट सोर्स होते हैं। इनफैक्ट कुछ नहीं करना है आपको, योजना का जो बारहों महीने के निकल के आते हैं, बारहों महीने की योजना को आप लोग, अ, उसका जो इंट्रोडक्शन है या कोई भी एक आर्टिकल उठा करके रट्टा मार लीजिए एज इट इज़। एस्से का मतलब सिर्फ और सिर्फ कितना बेटर तरीके से आपने एस्से प्री प्रिपेयर्ड किया है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट होता है एस्से के लिए। देखिए जितने भी लोगों के आप मार्क्स सुनेंगे, जो लोग भी 145 या 150 या उससे ऊपर स्कोर किए हैं, उनका एकमात्र मंत्र होता है कि वो दो एस्से जो लिखे होते हैं वो पहले से ही प्री प्रिपेयर्ड किए रहते हैं, यानी वो एस्से पहले से गेस कर चुके हैं कि ये एस्से आएगा and this is the thing that I am going to write. तो ये चीज़ होती है। अगर ये आपने गेस कर लिया, अगर आपने ये पहले से प्रिपेयर्ड आपके एस्से निकल गए, तो 100% श्योर है कि आपका 150 प्लस मार्क्स आएगा ही आएगा, क्योंकि आपने प्रिपेयर्ड करके रखा है। So this is the thing. तो ये हुआ फॉर्मल सोर्स। अब जुगाड़ सोर्स क्या है? जुगाड़ सोर्स, जुगाड़ सोर्स है किसी भी टॉपर के आप एस्से को उठाइए, मल्टीपल सोर्सेज मतलब कि मल्टीपल टॉपिक्स पे जो, अ, एस्से लिखे गए हैं उसका इंट्रोडक्शन आप रट्टा मार लीजिए। एजुकेशन पे है, अब it doesn't matter what kind of question you are, uh, the next examination is going to ask, आप वही इंट्रोडक्शन एज इट इज चिपका दीजिए, आपको 100% श्योरिटी के साथ बढ़िया नंबर मिलेंगे। तो ये काम कर सकते हैं। ये हुआ जुगाड़ जो कि शॉर्टकट है and this is the best possible thing. जब readymade item, ready to eat item मिल रहा है, then why are you cooking your food? So that is the thing. ये हो जाता है जुगाड़ जो आपको काम कर जाएगा। काम क्या कर जाएगा? This is the best possible thing that you can do if you have less time for preparation. अब हम लोग आते हैं जरा अपने बॉडी वाली चीज़ पे। ये हो गई। अच्छा एक चीज़ और, कई लोग बोलते हैं कि, अ, we have to write 1000 words या 1200 वर्ड्स। क्या करें? अंतिम क्षण तक लिखना है। क्लियर? अंतिम क्षण, अंतिम पेज तक लिखना है और 1000 वर्ड, 1200 वर्ड जितने भी दिए गए हैं सब कुछ लिखना है। ये मत सोचिएगा कि हम 700, 800 वर्ड में लिख देंगे, तो ऐसा नहीं है। कंटेंट भी इंपॉर्टेंट है, वर्ड भी इंपॉर्टेंट है। तो अंतिम क्षण तक लिखना है, अंतिम पेज तक लिखना है। ये हुआ पहली चीज़। डिवाइड कैसे करें? देखिए, आपको अपने एस्से में एटलीस्ट 8 टू 10 पैराग्राफ लिखने होते हैं। 8 से 10 पैराग्राफ जो भी आप लिखे हैं 100 वर्ड के आप लिखेंगे और इस तरीके से आपका पूरा का पूरा जो कंटेंट है वो तैयार हो जाएगा। अब देखिए, हंड्रेड, 100 वर्ड आप प्रिपेयर करके जाएंगे तो obviously it is going to stretch up to 125।
और 125 जैसे ही स्ट्रेच करेगा आपका ये वाला जो आंकड़ा है वो पकड़ लेगा, ठीक है। तो ये एक छोटी सी और भी चीज़ थी जो कि जुगाड़ है, जुगाड़ कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि experience, that is the thing that you need to know, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं कि आखिर में बॉडी में क्या लिखना है। देखिए बॉडी में जो चीज़ लिखनी होती है आपको वो मेनली लिखनी होती है कि आपका मेन कंटेंट क्या है, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या स्टार्ट करेंगे, अगर आपने ये इंट्रोडक्शन स्टार्ट कर लिया है, अब आप इस इंट्रोडक्शन को जस्टिफाई करना शुरू करिए, जस्टिफिकेशन। अब ये जो जस्टिफिकेशन है वो कितने तरीके से दे सकते हैं। पहला, कोई एग्जाम्पल कोट करिए। दूसरा, किसी कमेटी की रिकमेंडेशन अगर आ रखी है तो कमेटी की रिकमेंडेशन को चिपका दीजिए, ठीक है। तीसरा, इसके अलावा अगर आपके पास कोई ग्राफ वगैरह है तो ग्राफ वगैरह बना लीजिए। अगर इकोनॉमिक्स के ऐसे लिख रहे हैं श्योरली आपके पास ग्राफ होंगे, कहाँ से आएंगे, इकोनॉमिक सर्वे से आएंगे, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे से आपके ग्राफ मिल गए, आपने अपना कंटेंट लिख दिया। अब इस जस्टिफिकेशन को करने के लिए अगेन आपके पास दो चीज़ें आ जाती हैं। एक होता है जो आपका कंटेंट है उसमें वाई वाला एंगल, और दूसरा होता है कॉन्सिक्वेंस वाला एंगल, कॉन्सिक्वेंस, या इसको बोलते हैं two C concept, C square concept, cause and consequence. अब इसमें कॉज में आप कैसे अपने डिमेंशन बढ़ाएंगे? कॉज में डिमेंशन बढ़ाने का सिर्फ और सिर्फ एक तरीका होता है, सिलेबस ऑफ UPSC को याद करिए और लिखते जाइए। मतलब सबसे पहले हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आप लिखेंगे, फिर इसके बाद आप इसका सोसाइटी एंगल लिखेंगे, फिर इसका ज्योग्राफिकल एंगल लिखेंगे, फिर इसका पॉलिटिकल एंगल लिखेंगे, फिर इसका इंटरनेशनल रिलेशन से कोई एंगल है तो वो लिखेंगे, फिर इसके बाद से इकोनॉमिक एंगल लिखेंगे, फिर इसका अगर इन्वायरमेंटल कोई एस्पेक्ट बन रहा है तो वो लिखिए, एथिकल एंगल लिखिए। तो आपके पास एटलीस्ट एट सब टॉपिक्स या एट पैराग्राफ्स ऐसे ही हो गए सिर्फ वाई वाई में। अब इसके बाद से इसी तरीके से आप कॉन्सिक्वेंस को भी इसी तरीके से UPSC सिलेबस के हिसाब से डिवाइड करके डिफरेंट डिफरेंट डिमेंशंस देते जाएंगे। तो ये बन गया आपका बॉडी। अब देखिए बॉडी एक ऐसी चीज़ होती है जो आपको फैब्रिकेट करना पड़ेगा एग्जाम में, क्योंकि आप नहीं जानते हैं, आप कितना भी गेस करके जाएंगे एग्जैक्टली वही क्वेश्चन नहीं आएगा, तो आपको ये फैब्रिकेट करना पड़ेगा। इसके लिए आपकी जो नॉलेज है वो यूज़ होगी। इंट्रोडक्शन आप प्रिपेयर्ड कर सकते हैं, प्री प्रिपेयर्ड कर सकते हैं, कंक्लूजन आप प्री प्रिपेयर्ड कर सकते हैं, बट बॉडी कभी आप प्री प्रिपेयर्ड नहीं कर पाएंगे, आपको फैब्रिकेट करना ही पड़ेगा। लास्टली आती है कंक्लूजन की कहानी। कंक्लूजन की कहानी के बारे में हम लोग जरा देख लेते हैं। देखिए कंक्लूजन में क्या होता है कि यहाँ पर देखिए इंट्रोडक्शन में आप टॉपिक को स्प्रेड करते हैं, टॉपिक को खोल रहे होते हैं, या फिर कह लीजिए कि ये एक डाइवर्जिंग पार्ट होता है जहां पर आप चीज़ों को डाइवर्ज कर रहे हैं। कंक्लूजन जो होता है वो कन्वर्जिंग पार्ट होता है, आप समेट रहे हैं चीज़ों को इस तरीके से। मतलब आपने जो कुछ भी इस पूरे के पूरे पैराग्राफ में, पूरे के पूरे इस एसे में जो कुछ भी कहा है वो आप यहाँ पर समराइज कर रहे हैं। लेकिन अगेन यहाँ पर समराइज करने के कुछ कुछ तरीके हैं। समराइज करने में फिर यहाँ पर आप यही सभी यूज़ कर सकते हैं, कोटेशन यूज़ कर सकते हैं, एग्जाम्पल यूज़ कर सकते हैं, या फिर क्वेश्चन यूज़ कर सकते हैं, और लास्ट में फैक्ट भी आप यूज़ कर सकते हैं। कोटेशन में अगेन एक एनर्जेटिक और एक कंक्लूडिंग होना चाहिए, जैसे स्वामी विवेकानंद की है अराइज अवेक एंड जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, तो ये कोटेशन लिख करके आप एंड कर सकते हैं। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछ करके कर सकते हैं, are we moving in the right direction, ठीक है, तो इस तरीके की थोड़ी स्पीच टाइप वाली आपकी बन जाएगी। इसी तरीके से आप फैक्ट दे करके कह सकते हैं this is the thing, this is the fact and and we are moving in right direction, we are moving in this direction, जो भी चीज़ें हैं वो आप अल्टीमेटली ये कंक्लूड कर सकते हैं। एग्जाम्पल दे करके भी सेम वही चीज़, कोई एक कोटेशन दे करके। अब यहाँ पर भी आपके पास सोर्स क्या है, यही सब सोर्स है, न्यूज़पेपर, योजना, कुरुक्षेत्र, ऑल that. लेकिन जुगाड़ क्या है, जुगाड़ भी वही है जो आपने यहाँ पर इंट्रोडक्शन में जुगाड़ दिया है, वही आप जुगाड़ दीजिए, ठीक है। तो ये होती है पूरी की पूरी इंट्रोडक्शन इस एसे की कहानी। एसे में यही पूरा आपको कंटेंट मिलेगा। इवन अगर आप किसी टॉपर्स की पेपर उठाकर देखिए, देखिए आपको एक थोड़े मॉडल आंसर देखने होते हैं, मॉडल आंसर देखने पड़ेंगे, अदरवाइज आपको आइडिया नहीं लगेगा कि आप क्या लिख रहे हैं। और इनफैक्ट थर्ड पर्सन से आपको चेक कराना भी इंपॉर्टेंट होता है, अदरवाइज आप अपना पर्सपेक्टिव केवल लिख रहे होंगे और हो सकता है वो पर्सपेक्टिव दूसरे के समझ में ही नहीं आए। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एसे के लिए स्पेशली कि आपको एक second point of view, third point of view भी चाहिए होता है। क्लियर? सो, uh, पहले तो मैं यही आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कुछ एसेज, कुछ टॉपर्स के एसेज को देख लीजिए, उसको, उसका इंट्रोडक्शन, उसका जो कंक्लूजन है वो रट्टा मार लीजिए, और फिर अल्टीमेटली जो आपके this essays हैं उसको आप लिखना शुरू करिए। तो ये चीज़ है। शुरू में हो सकता है जो प्रैक्टिस कर रहे होंगे उनके लिए अभी हो सकता है शुरू में चार से पाँच घंटे लगे। This is very genuine. Even अगर आप किसी एसे को फर्स्ट टाइमर अगर आप हैं और अगर आप किसी एसे को चार से पाँच घंटे में भी लिख रहे हैं तो आप बहुत इफिशियंट है, बहुत बेटर तरीके से काम कर रहे हैं। लेकिन यह है कि अगर आप मान लीजिए मेंस एग्जामिनेशन देने आ रहे हैं एंड उस समय अगर आपको चार पाँच घंटे लग रहे हैं, then there is a concern, ठीक है। तो आप टाइम लिमिट में आ जाइए। कोशिश ये करना है कि आपको ऐसे एक घंटे में लिखना है, आधे घंटे में फैब्रिकेट करना है, तो डेढ़ घंटे हो गए एक ऐसे के लिए। सिमिलरली दूसरा ऐसे पहले से अगर प्रिपेयर करके जाएंगे तो आपका इंट्रोडक्शन और आपका कंक्लूजन पहले से तैयार पड़ा हुआ है। थोड़ा सा टोन बदलने की ज़रूरत होती है, मोल्ड करने की ज़रूरत होती है, वो आपका पार्ट प्रिपेयर है। बॉडी में आपको काम करने की ज़रूरत होती है केवल, क्या चीज़ है। कुछ और सजेशन के तौर पे मैं ये बोलूँगा कि सबसे पहले जब भी आप क्वेश्चन को पढ़िए, मतलब एसे का टॉपिक पढ़िए, रीड it multiple times और उसके जो वर्ड हैं उसको तोड़ दीजिए, एक एक वर्ड का अलग अलग मतलब सोचिए and then try to connect all the words. जो भी वर्ड्स हैं उनको कनेक्ट करने की कोशिश करिए कि एग्जैक्टली इसका क्या क्या मतलब निकल सकता है।
क्लियर हो गया? कई बार क्या होता है कि आप सोच रहे होते हैं कोई चीज़, एक्चुअल में निकलती है कोई और चीज़। एग्जाम में प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, आप उसका एक ओवरऑल एक इन्वायरमेंट नहीं समझ पाते हैं, ओवरऑल किस सेंस में बोला जा रहा है नहीं समझ पाते हैं। सिंगल सिंगल डायमेंशन एक समझ के कोशिश मतलब समझ पाते हैं एक ही डायमेंशन जो कि आगे फिर कॉस्ट कर जाती है। तो ये सब काम मत करिएगा। And this is the thing, this is the all possible strategies that I can deliver you for writing the essays. तो ये काम कर सकते हैं, ये काम करिए और जो आपको एसेज मिले वो लिखिए एंड that is all. बाकी आप अपने रास्ते करके अगेन सेंड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर कोई क्वेश्चन हो तो obviously you can reach us and already बाकी चीज़ें आप जान रहे हैं। बाकी एसेज लिख करके आप सेंड करिए, हम लोग उसे इवैल्यूएट करके आपको देंगे, ठीक है। तो best of luck and best of luck for your future examinations.